बालाघाट जिले में कई गांव बाढ़ की चपेट में आई है। प्रशासन इन गांवों में फंसे लोगों को रेस्क्यू कर सुरक्षित स्थान पर लाया जा रहा है। जिले में एक दर्जन से अधिक गांव बाढ़ के पानी में डूब गए हैं। प्रशासन ने यह कि गांव के खाली कराकर लोगों को समीप के स्कूलों और राहत कैंपों में लाया है। प्रशासन ने पीड़ितों के लिए भोजन और आवास की व्यवस्था की है। बारिश के कारण कई मार्ग बंद है तो अनेक रपटे क्षतिग्रस्त हो गए हैं, जिससे कई गांवों को संपर्क जिला मुख्यालय में टूट गया है। इसी तरह बाढ़ में फंसी गर्भवती महिला को एसडीआरएफ की टीम ने सुरक्षित सिंगोला से दहे गांव पहुंचाया। गर्भवती महिला को प्रसव पीड़ा के बाद लांजी सिविल अस्पताल पहुंचाया गया। इस दौरान एसडीएम ज्योति ठाकुर, एसडीओपी दुर्गेश आर्मो, थाना प्रभारी शंकर सिंह चौहान, तहसीलदार सतीश चौधरी और जनपद सदस्य महेंद्र पटेल मौजूद रहे। महिला सुंदा कमलेश मेंढे ने मंगलवार को बेटी को जन्म दिया। इमरजेंसी में लॉन्जी हॉस्पिटल में मंगलवार को महिला को भर्ती किया गया था। यहां डॉक्टर सुजाता गेडाम और डॉक्टर प्रदीप गेडाम ने महिला का सीजर ऑपरेशन किया। महिला बेटी को जन्म दिया और वर्तमान में जच्चा बच्चा दोनों ही स्वस्थ है। एसडीआरएफ की टीम ग्राम उभरी में पहुंचकर बचाव कार्य किया। इसी के साथ शंकर टोला के लोगों ने सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने की प्रक्रिया शुरू की गई है।